जी हाँ दोस्तों, आपको सही जगह आया है। आप लोग contract एंड अकाउंट से सब्जेक्ट से रिलेटेड question paper को देखना चाहते हैं तो आप लोग सही जगह पर आया है। और भी जितने भी क्वेश्चन है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे civil engineering से 6 सेमेस्टर के, ठीक है। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। फिलहाल अभी इस पेपर की बात करते हैं और ये पेपर होता है contract एंड अकाउंट, आपको दिख रहा है ऊपर में, और नीचे 6 सेम सिविल 2019, तो नाइनटीन, 2019 का ये पेपर है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। बाकी आप लोग पासिंग मार्क्स वगैरह और फुल मार्क्स तो ये तो जानते ही होंगे। तो हम लोग इंस्ट्रक्शन पे आ जाता है, answer in your own word. तो यहाँ पर सिंपली आपको 5 क्वेश्चन बनाना है, जिसमें से क्वेश्चन 1 कंपलसरी है और क्वेश्चन 1 आपका ट्रू एंड फॉल्स है, आप लोग को दिख रहा होगा। और सारे क्वेश्चन दो दो मार्क्स के हैं और टोटल आपका है 8 क्वेश्चन, तो हो जाता है टोटल 16। ठीक, अब आप लोग देखिए ट्रू फॉल्स यहाँ दिया हुआ है, पहला दूसरा तीसरा चौथा। और आप लोग को अगर दिक्कत हो रहा है तो आप लोग स्लो और फास्ट कर सकते हैं, अकॉर्डिंग यूट्यूब में ये ऑप्शन दिया गया है, तो ये आपको बताना था। और आप लोग question paper को देखिए, नोट कीजिए। तो यहाँ पर सिर्फ आंसर का बात हो, सॉरी, यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन का ही डिस्कस होगा। आंसर के लिए आप लोग, अ, दूसरे वीडियो में जाएंगे, क्योंकि आंसर अगर आपको इसका चाहिए तो मैं इसके अलग से वीडियो बना दूंगा। अभी फ़िलहाल यहाँ पर क्वेश्चन का हम लोग बात करते हैं। तो यहाँ पर 8 ट्रू फॉल्स हो गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 3 है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका है, what are the different methods in use in P W D for carrying out work.
शायद वो नहीं दिख रहा है।
यहाँ पर आपको दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 2 है वो। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 2 को फिर से देखते हैं, थोड़ा सा जूम कर देते हैं ताकि आपको देखने में परेशानी ना हो। तो यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 2 है, what are the different methods use in P W D for carrying out work, explain briefly. ठीक है, तो सारे इक्वल मार्क्स के हैं, जो भी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है सारे एक, अ, 16 मार्क्स के हैं आपको, तो उसी हिसाब से आपको लिखना है। ये नहीं कि एक ही पेज में सारा लिख दी, एक पेज में नहीं लिखना है अगर आपको मार्क्स चाहिए तो। और, और एक बात, आप लोग मार्जिन ज़रूर दें दोनों साइड। अब 3 में देखिए what are the different types of contract. तो यहाँ पर आप लोग देखिए question, explain the method of carrying out work. अब यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोग अब स्क्रीनशॉट या फिर आप लोग लिख सकते हैं। और आप लोग question paper 6 सेमेस्टर का और भी question paper सारे यहाँ अवेलेबल है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देखिए। अपने 6 सेमेस्टर सिविल का आप लोग प्लेलिस्ट खोलिए, वहाँ पर आप लोग को मिल जाएंगे। ठीक है, बहुत सारे प्लेलिस्ट है, हर ब्रांच का है, तो आप लोग अपने ब्रांच का खोलिए और देखिए। तो यहाँ पर देख रहे हैं मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन भी यहाँ पर दिख रहा है आपको। तो what are the different types of measurement book use in P W D and purpose for.
तो आप लोग एक बात ध्यान रखिएगा कि question paper में आंसर लिखते वक्त उसको अगर किसी का हैंडराइटिंग छोटा है तो उसको मीडियम करने का कोशिश कीजिए, क्योंकि छोटा हैंडराइटिंग से आपका पेज तो नहीं भरेगा और ऊपर से आपको अगर आता भी हो तो फिर भी आपको कम मार्क्स मिलेगा। ये बात बहुत आप लोग नोट कर लीजिए। तो ये एक रियल है, प्रैक्टिकल बात है जो कि आपको समझना होगा अगर अच्छे मार्क्स लाने हैं तो। पास होना है तो फिर आप कुछ बोल नहीं सकते, आप लोग ये question paper कर लीजिए, एकदम से पास हो जाइएगा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। जितने भी क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं इस question paper में, बस आप लोग पढ़ लीजिए, पास तो आप लोग होना ही है। तो चलिए ये पेज, अ, कंप्लीट हो गया। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, और नेक्स्ट पेज पे आप लोगों को दिख रहा है डिफ्रेंशिएट बिटवीन है आपका, पेज नंबर टू पे स्टार्ट है। तो पहला आपका क्या है, थोड़ा सा ये ब्लर है तो मैं इसको थोड़ा सा रीड कर दूंगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर है इम्प्रेस्ड एंड टेम्पोररी एडवांस, ठीक है, पहला आपका ये है। उसके बाद और हाँ, इसमें आपको डिफ्रेंशिएट बिटवीन में ऑप्शन नहीं दिया गया है, मीन्स आपको जितना भी अगर आप सिक्स क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं तो आपको सारा डिफ्रेंशिएट अटेम्प्ट करना होगा, ये बात ध्यान रखिए। तो फिर है book value and scrap value, फिर सी है petty advance and mobile mobilisation advance, फिर डी है standard M B and cheque M B, ठीक है, इतना हो गया। अब हम लोग सेवन में देखिए शॉर्ट क्वेश्चन दिया गया है, तो आप लोग अगर अटेम्प्ट कर रहे हैं तो कोई भी चार को आप लोग बनाइए, कोई भी जो आपको आता हो वो ही बनाइए। उसमें अगर पहला है सबलेटिंग contract, अर्नेस्ट मनी है, नेक्स्ट टेंडर है, डिप्रिसिएशन है, लीड एंड लिफ्ट है, शेड्यूल्ड रेट है। तो यहाँ पर ये question paper तो कंप्लीट हो गया, लेकिन आप लोग ध्यान रहे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बहुत है। और भी क्वेश्चन के लिए आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, वहाँ से भी आप जा सकते हैं, क्वेश्चन अपने देख सकते हैं और अपने मार्क्स इंप्रूव कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।